Hello everyone, welcome back to RANA ACADEMY. जैसे आप ऑलरेडी जानते हैं कि हमने class 10th ICSE Mathematics का जो trigonometric identities है वो वाला चैप्टर जो है वो स्टडी करना शुरू कर दिया है, जिसके रिलेटेड मैं थ्योरी ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। आज के लेक्चर के अंदर हम जो M.L. Aggarwal की Exercise 18 के जो क्वेश्चन आंसर है उसको डिस्कस करना शुरू कर देंगे। अगर किसी को लगता है कि सेलिना पब्लिकेशन की बुक के क्वेश्चन आंसर डिस्कस करें तो 100% पहले मैं ये खत्म करूंगा, उसके बाद मैं आपको सेलिना पब्लिकेशन के जो क्वेश्चन आंसर है वो भी डिस्कस कर दूंगा। बट आई थिंक अगर आप ये सारे क्वेश्चन आंसर कर लेते हो तो वैसे ही आपको uh, अपने जो सेलिना पब्लिकेशन के क्वेश्चन है वो सॉल्व करने आ जाएंगे। तो बहुत ईजी सा कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्ट हमने पढ़ लिया था, सिंपल सी आइडेंटिटीज हैं, आइडेंटिटीज को याद रखिए और मेरे साथ चलिए इस सफ़र के अंदर, और मैं आपको सारे जो डिफरेंट डिफरेंट जो न्यूमेरिकल्स आते हैं उनके सोल्यूशन डिस्कस करते हुए बताऊंगा कि कैसे उसको अटेम्प्ट करना है। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। देखिए बेटा, शुरुआत करेंगे अपने सबसे पहले न्यूमेरिकल के साथ। कहता है कि if A is an acute angle and sin A is equal to three by five, so find all other trigonometrical ratios of angle A using the trigonometric identities. तो मेन बात यह है कि हमें trigonometric identities का इस्तेमाल करके अपना ये आंसर निकालना है, और वैसे बहुत ज़्यादा सिंपल है। देखिए सबसे पहले इसका सोल्यूशन देखते हैं बेटा, सोल्यूशन क्या है। देखो सबसे पहले हमें क्या दिया गया है, हमें साइन ए दिया हुआ है जो हमारा थ्री बाई फाइव होता है, पहली बात तो ये। और सबसे पहली आइडेंटिटी जो मैं यूज़ करने वाला हूँ वो है sine square A plus cos square A equal to one. ऐसा करके मैं अपना कोज ए जो है वो आइडेंटिफाई कर लूँगा। अगर आप इसको ध्यान से देखें तो देखिए बेटा, कोज ए जो है वो हमारा आ जाता है under the root of one minus sine square A. तो अब इस केस में हमारे पास अंडर द रूट आएगा यहाँ पे वन माइनस साइन स्क्वायर ए। अब साइन स्क्वायर ए की जगह पे लिखा जाएगा थ्री बाय फाइव का होल स्क्वायर। अब ऐसे कंडीशन में हम क्या करेंगे, one minus nine by twenty five आपके पास हो जाएगा। अब हम इसका एलसीएम लेंगे, एलसीएम ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, यहाँ आएगा ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन। तो नेक्स्ट स्टेप क्या रहेगा कि मुझे कोज ए कंप्लीट फाइंड करना है, तो कोज ए मेरे पास आ जाएगा बेटा under the root of sixteen divide by twenty five. अब अंडर रूट ऑफ सिक्सटीन फोर होता है और अंडर रूट ऑफ जो ट्वेंटी फाइव है वो फाइव होता है, और इसके साथ मुझे मेरा यहाँ पर दैट इज कोज ए जो है वो मिल जाता है। आई होप ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप ये काम करते हैं, अब हम यहाँ से सिकेंट ए जो है वो फाइंड करते हैं। और सिकेंट ए क्या होता है, सिकेंट ए जो होता है वो होता है वन बाय कोज ए। अब वन बाय कोज ए करूंगा तो हमारे पास आ जाएगा दैट इज फाइव बाई फोर, इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा तो इसलिए फाइव बाई फोर आ जाएगा। अब हम जानते हैं कि वन प्लस टेन स्क्वायर ए जो है वो सिकेंट स्क्वायर ए के बराबर होता है। तो इसका मतलब है कि अगर मुझे टेंजेंट ए फाइंड करना है। So that will be under the root of one minus, that is no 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 not one minus, इसको मैं थोड़ा ठीक कर देता हूँ, ये आ जाएगा बेटा secant square A minus one. तो ऐसा करने से अब मैं क्या करूँगा, देखिए बहुत सिंपल है। सबसे पहले अंडर द रूट ऑफ, अब मेरे पास सेकेंट स्क्वायर ए मतलब हो गया फाइव बाय फोर का होल स्क्वायर माइनस वन करूँगा। आप जानते हैं यहाँ पे ट्वेंटी फाइव आएगा minus sixteen divide by sixteen, ठीक है। तो फाइनली देखो मैं ना एक काम कर दूँ साथ साथ प्लीज़ कि आपका जो कोज ए है वो आपको मिल चुका है, पहली बात तो ये आपका कोज ए आपको मिल चुका है, फिर सिकेंट ए क्या होता है वो मिल चुका है आपको, ठीक है। टेन ए अभी यहाँ पे आ जाएगा, वैसे साइन बाय कोस करता तो भी आ जाता, मैं भी क्या ही कर रहा हूँ, लेकिन चलो कोई बात नहीं, आइडेंटिटीज बोली है ना इसलिए मैं आइडेंटिटी का इस्तेमाल कर ही आ रहा हूँ। तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा बेटा tan A is equal to ये नाइन आ गया, नाइन बाई सिक्सटीन, तो मतलब बेसिकली क्या होगा थ्री बाई फोर, तो थ्री बाई फोर जो है वो आपके पास टेंजेंट ए आपको मिल जाता है, ठीक है। बाकी तो हम फटाफट निकाल लेते हैं। देखिए कोसेक जो ए है वो वन बाय साइन ए को बोलते हैं, तो साइन ए हमारा थ्री बाय फाइव है तो उल्टा करेंगे तो फाइव बाय थ्री आ जाएगा। और उसी तरह अगर मेरे को कहते हैं कि कोट ए जो है वो आपने फाइंड करना है तो आइडेंटिटीज अभी भी लगा सकता हूँ इसके अंदर, बट कोट ए क्या होता है वन बाय टेन ए को कहा जाता है, तो रेसिप्रोकल ले लीजिए फोर बाय थ्री जो है आपके पास यहाँ पे मिल जाएगा। तो इस तरह आपको आपके सारी trigonometric identities जो है वो आसानी से मिल जाती है। आई होप आपको ये वाला जो न्यूमेरिकल कैसे करना था ये समझ में आ गया होगा। चलिए अब आपको लेके चलता हूँ आपके नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। अब हम बात करेंगे बेटा प्रॉब्लम नंबर टू की। अब ये भी वही सेम टू सेम चीज़ ही है, कोई डिफरेंट नहीं है। देखो बस इस केस में हमें क्या है कि सीकेंट ए मतलब जिसको हम सेक ए बोलते हैं वो दिया हुआ है, और वो सेवनटीन अपॉन जो एट है वो आपको यहाँ पे दिया हुआ है। अब सबसे पहले मैं यहाँ पे चाहूँ तो कोज ए निकाल लेता हूँ। देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे कोज ए निकालते हैं। जो कोज ए है वो पता है कि वन बाय सीकेंट ए होता है, तो इसका मतलब है वन अपॉन सेवनटीन ओवर एट, मतलब रेसिप्रोकल करना है तो हमारे पास एट अपॉन सेवनटीन हमें मिल जाएगा। तो इसी तरह हमारा कोज ए आ गया। बी पार्ट के अंदर अगर मुझे साइन ए लेना है तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं आपको, under the root of one minus cos square A का हम इस्तेमाल करेंगे। तो under the root of one minus eight over seventeen का होल स्क्वायर जो है आ, वो यहाँ पे अभी लगेगा, ठीक है। अब सबसे पहली बात हम इसको अब सॉल्व करने वाले हैं। देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा अंडर द रूट ऑफ, थोड़ा सा इसको बड़ा कर देता हूँ, that would be one minus eight eight sixty four हमारे पास होते हैं और सेवनटीन का स्क्वायर जो है वो टू एट्टी नाइन हमारे पास है, तो that would be two eighty nine minus sixty four divided by two eighty nine मेरे को मिलता है, ठीक है। ऊपर हमारे पास आ जाएगा ये टू का है फाइव का, टू ट्वेंटी फाइव ऊपर बन रहा है और नीचे बन रहा है टू एटी नाइन, तो टू ट्वेंटी फाइव जो है वो आपका फिफ्टीन का स्क्वायर होता है, तो अंडर रूट करेंगे फिफ्टीन आएगा और ये आपका सेवनटीन फिर से आ गया, तो फिफ्टीन अपॉन सेवनटीन जो है ये आपको यहाँ पर मिल जाता है, दैट इज साइन ए। ठीक है, उसके बाद अगर मान लीजिए मुझे टेन ए निकालना ही है तो आपको बताया था ना टेन स्क्वायर ए क्या होता है, secant square A minus one, मतलब basically one plus tan square A secant square A होता है ना, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सेकेंड स्क्वायर ए का मतलब हुआ सेवनटीन अपॉन एट का होल स्क्वायर माइनस वन, तो ये आ जाएगा बेटा two eighty nine over sixty four minus one, ये उधर जाएगा आपके पास और माइनस सिक्सटी फोर कर देंगे अगर मैं इसके अंदर, तो two twenty five divide by sixty four आएगा। सो टेन ए जो है वो अंडररूट हो जाएगा मेरा two twenty five upon sixty four का, आ, तो ये आ गया फिफ्टीन ओवर एट। तो इस तरीके से आपको आपका टेन ए मिल जाएगा। तो यार मेरे को ना कभी कभी <laughs> लगता है मैं ऐसे टाइम बुझा लगाता हूँ, वैसे अगर मैं चाहूँ तो साइन बाई कोस करता तो वो भी टेन आ जाता। एक्चुअली क्या है कि इसमें आइडेंटिटीज बोली है ना, तो इसलिए मैं ट्राई कर रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा आइडेंटिटीज़ का मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर दूँ। ठीक है, इसके अलावा अगर मुझे कोसेक ए चाहिए तो वन बाय साइन ए होता है आपका, तो वन बाय साइन ए करूँगा तो इसका रेसिप्रोकल कर दूंगा मैं, तो that will be seventeen over fifteen आ जाएगा। अगर मुझे कोट ए चाहिए तो कोट ए क्या होता है, वन बाय टेन ए होता है। ठीक है, तो टेन ए का रेसिप्रोकल मतलब एट अपॉन फिफ्टीन आपके पास आ जाएगा। तो बस इस तरीके से आपके पास कोसेक आ गया, आपके पास कोट आ गया, आपके पास टेन आ गया, आपके पास साइन आ गया, है ना, कोज आ गया, सब कुछ हमने ये सीकेंट ए से जो है आराम से आइडेंटिफाई कर लिया और इस तरीके से आपको ये वाला प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व करना था। आई होप आपको ये अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। ग्रेट, चलिए अब आपको लेकर चलता हूँ आपके नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। अब हम बात करेंगे प्रॉब्लम नंबर थ्री की। देखिए बहुत सिंपल अगेन इस केस में आपको दिया हुआ है twelve cosec theta is equal to thirteen और आपने इस पर्टिकुलर चीज की वैल्यू जो है वो फाइंड आउट करनी है। बहुत ही आसान है। देखिए मैंने एक्चुअली इसको करने के दो तरीके देखे थे। पहला तरीका तो ये था कि मैंने किया कि कोसेक जो है ना और जो हमारे पास मतलब इसको वन अपॉन साइन की फॉर्म में करके इसको फाइंड करके और उसका फिर मैं sine square theta plus cos square theta is equal to one के आइडेंटिटी लगा के कोस निकाल लूंगा, साइन निकल चुका है तो उसमें पुट करके आंसर निकालेंगे। तो ये तरीका मुझे थोड़ा ज़्यादा ईजी लगा तो मैं वही इस्तेमाल करने वाला हूँ यहाँ पे। ओके, सो कैसे करेंगे? सबसे पहले हमारे पास दिया हुआ है twelve cosec theta is equal to thirteen हमें दिया हुआ है, तो कोसेक थीटा हमारे पास थर्टीन ओवर ट्वेल्व आ जाएगा। यहाँ पे अगर मैं साइन थीटा लेता हूँ सबसे पहले तो वो वन बाय कोसेक थीटा होता है, जिसकी वजह से ट्वेल्व अपॉन थर्टीन हमें आ जाएगा। अगर मुझे कोस थीटा निकालना है साइन से तो फॉर्मूला आप जानते ही हो, sine square theta plus cos square theta one होता है, तो कोस थीटा हो जाएगा one minus sine square theta. तो यहाँ पर मैं इसको सॉल्व करूँगा तो वन माइनस ये आ जाएगा ट्वेल्व अपॉन थर्टीन का होल स्क्वायर आ गया। आप जानते ही हैं कि वन माइनस ट्वेल्व का मतलब वन फोर्टी फोर हो जाता है और थर्टीन का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन होता है, ठीक है। इसके बाद आपने यहाँ पे कोस थीटा निकाल लेना है जो कि under the root of 169 minus one forty four divided by 169 आपको मिलेगा। सो, ये आ जाएगा बेटा 25 डिवाइड बाय 169 और फाइनली हमारा आंसर 5 बाय थर्टीन आपको यहाँ पे मिल जाता है। नेक्स्ट और फाइनल इंपॉर्टेंट स्टेप ये है कि जो हमें दिया हुआ है इसके अंदर सारी वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे। जैसे टू साइन थीटा है तो साइन थीटा की जगह पे आ जाएगा twelve upon thirteen minus three cos theta, cos theta क्या है मेरा फाइव अपॉन थर्टीन, चलो डन हो गया। आगे चलते हैं, फोर साइन थीटा, तो फोर साइन थीटा मतलब ट्वेल्व अपॉन थर्टीन और उसके बाद यहाँ पे आपको दिया हुआ है नाइन कोस थीटा, तो नाइन इंटू कोस मतलब फाइव अपॉन थर्टीन, ठीक है। चलिए इसको स्टेप लेते हैं, तो ये आ गया ट्वेंटी फोर ओवर थर्टीन, चलिए बहुत बढ़िया, minus fifteen over thirteen, next step भी हो गया। फिर आ जाते इसमें आ गया फोर्टी एट ओवर थर्टीन, बहुत बढ़िया, और माइनस बेटा यहाँ पे आ गया दैट इज फोर्टी फाइव ओवर थर्टीन। एलसीएम ले लेते हैं थर्टीन का यहाँ पर, तो ऊपर आएगा ट्वेंटी फोर माइनस फिफ्टीन जो कि नाइन होता है आपके पास, divided by forty eight minus forty five divide by thirteen. अब देखिए ट्वेंटी फोर माइनस फिफ्टीन मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, नाइन बाई थर्टीन है, और डिवाइडेड बाय क्या आ जाएगा आपके पास थ्री ओवर थर्टीन है, ये ओवर वाला कट जाएगा, क्या रह गया नाइन बाई थ्री, सॉल्व करेंगे तो आपके पास थ्री आ जाता है और ये आपका रिक्वायर्ड आंसर है। तो इस तरीके से आपने इसको सॉल्व करना था। देखिए मेथड बहुत ज़्यादा आसान है, कोई मुश्किल नहीं है, आपने बस थोड़ा सा ना पेशेंस के साथ ये क्वेश्चंस करने होते हैं। अगर आपको पेशेंस है और आपको पता है कि आइडेंटिटीज क्या है, याद कर लो आइडेंटिटीज, उसको आराम से आप ये सॉल्व कर सकते हो। चलिए अब आपको लेके चलता हूँ आपके नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। देखिए अब हम बात करेंगे अपने फोर्थ पार्ट, फोर्थ मतलब प्रॉब्लम की तरफ। उसमें दो पार्ट्स दिए गए हैं। अब ना यहाँ पर बड़ा अच्छा बोला गया कि without using trigonometric tables, trigonometric table का आपने इस्तेमाल नहीं करना और आपने इवेल्युएट करना है फोर से लेकर सेवन तक। तो मतलब आपने डायरेक्ट इन एंगल्स की वैल्यू निकाल कर वो सब्स्टिट्यूट नहीं करनी है। वो कह रहा है आपको कि आप जो स्पेसिफिक आइडेंटिटीज मैंने आपको कराई थी थ्योरी के अंदर कौन कौन सी, जैसे मैं आपको बताता हूँ, अगर आपको याद हो तो मैंने आपको दो मेजर आइडेंटिटीज बताई थी जिनका इस्तेमाल यहाँ पे ज़्यादा हो रहा है अभी के लिए, खासतौर पे पहले पार्ट के अंदर कौन कौन यूज होगा, कि वो था कि कोस 90 माइनस थीटा, अगर आपको याद हो मैंने बताया था कि कोस 90 माइनस थीटा क्या होता है आपका, ये होता है साइन थीटा। और साथ में हमारे पास हमने किया था कि कोट 90 माइनस थीटा जो होता है वो होता है tan थीटा। तो अभी इन दो आइडेंटिटीज या इन दोनों रिजल्ट्स का मैं इस्तेमाल करूंगा पहले पार्ट को सॉल्व करने के लिए। तो चलिए मैं पहले आपको पहला पार्ट सॉल्व करके दिखाऊं। पहला पार्ट कहता है कि cos स्क्वायर 26 डिग्री, बहुत बढ़िया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद है cos ऑफ 64 डिग्री और साइन ऑफ 26 डिग्री। देखो सबसे पहले तो आप ये समझिए कि जिन दो एंगल्स को यहाँ पे लिया गया है इनका जो सम है वो आपका 90 डिग्री है, और जब सम 90 डिग्री हो तो उनको चेंज करने के लिए ये बेस्ट तरीका होता है। चलिए आगे चलते हैं, बाकी स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। फिर tan 36 डिग्री है आपके पास divided by cot cot 54 degree, और आप देख सकते हो बेटा 54 प्लस 36 करूंगा तो भी 90 आता है, तो मतलब इन दोनों में एक रिलेशन निकलेगा। देखिए सोल्यूशन कैसे करेंगे। तो सोल्यूशन बहुत ही सिंपल है। पहले स्टेप में मैं क्या करूंगा, यहाँ पे आएगा cos स्क्वायर 26 डिग्री, कोई प्रॉब्लम नहीं है, चलो आगे बढ़ते हैं। देखिए ये जो 64 है इसको मैं चाहूँ तो ये लिख सकता हूँ, 64 को क्या लिख सकता हूँ, 90 माइनस 26, है ना, 90 डिग्री माइनस 26 डिग्री लिख सकता हूँ, क्योंकि 90 माइनस 26 64 ही होता है। तो मैंने जानबूझ के इस 64 को 90 माइनस थीटा की टर्म में लिखा, क्योंकि cos 90 माइनस थीटा sin थीटा होता है, उससे मेरा रिजल्ट आ जाएगा। और ये मैं क्यों कर रहा हूँ उसका भी बता दो तरीका आपको। जब कभी भी ऐसा हो ना, ट्राई करो पहले तो उनके एंगल सेम हो जाए। अब एंगल सेम होने के लिए अगर ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन चेंज होता तो कोई बात नहीं, करने से क्या होगा उससे बड़ा अच्छा इंपैक्ट मिलता है। जैसे कि देखो अभी cos स्क्वायर थीटा है, अगर यहाँ साइन स्क्वायर थीटा बन गया तो आंसर वन हो गया सीधा ही। तो इस तरह से हमें इस्तेमाल करना होता है। प्लस अब देखिए ये है टेंजेंट ऑफ tan 36 डिग्री आपको यहाँ दिया हुआ है, और यह है कोट 54। अब 54 और 36 इन दोनों का सम 90 डिग्री है, और मैं चाहूँ तो लिख सकता हूँ कोट को 90 डिग्री माइनस 54 डिग्री, मैं इसको ऐसे लिख रहा हूँ मैं। अच्छा अब ये क्या है, ये कोस स्क्वायर जो है 26 डिग्री उसको एज इट इज रहने देता हूँ, प्लस ये है कोस 90 माइनस थीटा, तो कोस 90 माइनस थीटा होता है साइन थीटा, तो मतलब मैं इसको लिख सकता, अच्छा एक गलती हो गई इसके साथ ना, यहाँ पे लिखना था साइन 26 डिग्री जो नहीं लिखा। ओके, तो इसका जो आंसर है वो आ जाएगा साइन ऑफ 26 डिग्री, और पहले से ही मेरे पास एक साइन 26 डिग्री पड़ा हुआ है, प्लस ये आ जाएगा tan 36 डिग्री, और नीचे आ जाएगा मेरे पास दैट इज कोट, नहीं कोट नहीं, और मैंने आपको बता दिया कोट 90 माइनस थीटा होता है tan थीटा, तो यहाँ पे आ जाएगा अगेन tan ऑफ, और क्योंकि ये 54 है, गलती मेरे से फिर हुई है, 54 है ना, तो 90 माइनस 54 थोड़ा ना करूंगा मैं, यहाँ करूंगा 90 माइनस 36 डिग्री, क्योंकि इन इसको सब्ट्रैक्ट करके ये रिजल्ट आना चाहिए आपका। अब ठीक है, so that will be tan of 36 degree.
अब ध्यान से देखो, ये बन गया आपका cos square 26 degree plus sine into sine same है ना बिल्कुल, तो ये बन गया साइन स्क्वायर 26 डिग्री। ये हमारी आइडेंटिटी लग जाएगी यहाँ पे कि cos square theta plus sine square theta one होता है, प्लस ये तो एग्जैक्टली सेम है, ये दोनों कट जाएगा तो आंसर आ जाएगा वन। रिजल्ट यूज कर रहा हूँ cos square theta plus sine square theta हमारा वन होता है, और अगर एंगल सेम है तो cos square theta sine theta वो दिख रहा है, वन प्लस वन करूंगा तो आंसर मेरा टू आ जाएगा। और इस तरीके से आपको ये वाला जो न्यूमेरिकल है वो सॉल्व करना था। आई होप आपको ये पार्ट समझ में आ गया होगा। चलिए जल्दी से आपको मैं इसके जो सेकंड पार्ट है उसको सॉल्व करके दिखाता हूँ, और करने का तरीका बिल्कुल एग्जैक्टली ये रहेगा। चलिए वहां चलते हैं। देखिए अब हम बात करनी है सेकंड पार्ट की। बहुत सिंपल, बहुत सिंपल, देखो ध्यान से रिजल्ट्स याद रखें। मैंने बार बार बोला है आपको कि जैसे कि इस केस में कोसेक 90 माइनस थीटा जो है उसको सेक थीटा कहते हैं, ये हमें याद करना है। दूसरा कोट 90 माइनस थीटा जो है, अभी मैंने बता के हटा था कि वो tan थीटा हमारा होता है, ठीक है। और कोज 90 माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा होता है। काइंडली इन रिजल्ट्स को याद रखें तो कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी। उसी तरह साइन 90 माइनस थीटा भी कोज लिख सकते हैं, tan 90 माइनस थीटा कोट लिख सकते हैं, सीकेंट 90 माइनस थीटा कोसेक लिख सकते हैं। तो ये याद रखें कि कौन सी किस आइडेंटिटी में बदलती है अगर 90 माइनस थीटा की टर्म्स में लिखा जाए तो। बाकी तो फिर फिर तो रद्दी क्वेश्चन, मतलब कुछ भी नहीं है क्वेश्चनों के अंदर। अब देखिए सबसे पहली बात, अभी देखो ये देखो 17 है और ये है 73, इन दोनों का सम देखो 90 है, मतलब इन दोनों में रिलेशन होगा। देखिए कैसे करेंगे, तो मैं लिख दिया secant 70 degree divide by cosecant 73। अब कोसीकेंट को मैं पहले लिख देता हूं, कोसीकेंट 73 डिग्री को चाहूं तो लिख सकता हूं 90 माइनस 17 डिग्री। आप चेक कर लीजिए, इनको इसको सब्ट्रैक्ट करूंगा तो 73 ही आएगा। तो इस नंबर को, मतलब जो नंबर हमें दिया जाता है उसको 90 के, मतलब 90 के अंदर ऐसा कौन सा नंबर सब्ट्रैक्ट करूं कि वो नंबर आ जाए, बस वही हमें आइडेंटिफाई करना। तो उसके लिए क्या करो, 90 में से 73 माइनस कर दो, जो नंबर आ गया वो यहाँ शो कर दोगे, 90 माइनस 17 डिग्री, ऐसे होता है। प्लस टेन सिक्सटी एट डिग्री, तो चाहे ऊपर वाला कर लो चाहे नीचे वाला करो, एक ही बात है, कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं नीचे वाला ही कर देता हूँ। कोट, ठीक है, अब 22 है तो इसको 90 डिग्री माइनस 68 डिग्री करूंगा, देखिए 22 डिग्री ही मिलेगा मेरे को, तो मतलब इसको मैं इस टर्म में लिख सकता हूँ। प्लस ये है कोस स्क्वायर, चाहे इसको चेंज करो चाहे इसको चेंज करो, एक ही बात है, क्योंकि इन दोनों का जो सम है वो 90 है। देखो चेक करा करो किन दो पेयर्स के बीच का जो सम है वो 90 है, तो उनके आपस में रिलेशन हमें ढूंढना होता है। तो मैं चाहूँ तो इसको लिख सकता हूँ कोस 90 डिग्री माइनस 46 डिग्री मैं कर देता हूँ आपके लिए, और इस सारे का स्क्वायर है, देखिए ये कॉस स्क्वायर है आपका, plus cos square 46 degree as it is मैंने यहाँ पे लिख दिया। चलिए अब जल्दी से करते हैं। ये हो जाएगा सीकेंट 17 डिग्री, कोसीकेंट 90 माइनस थीटा क्या होता है, सीकेंट थीटा होता है, तो ये भी आ गया secant 17 degree plus tan 68 degree, tan 68 degree divided by cot 90 minus theta क्या बनेगा, tan थीटा, तो फिर से tan 68 डिग्री प्लस ये आ गया कोस 90 माइनस थीटा, वो होता है साइन थीटा, तो साइन 46 डिग्री आ गया मेरे पास, है ना, 46 डिग्री, उसका whole square plus cos square 46 degree. ये देखिए कट के 1 आ जाएगा, चलो कट के 1 आ गया, बहुत बढ़िया। प्लस अब ये लिख सकता हूं मैं साइन स्क्वायर 46 डिग्री, तो याद रखें इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, प्लस कॉस स्क्वायर 46 डिग्री, ये होता है 1 मेरा, तो मतलब 1 प्लस 1 प्लस 1 इक्वल टू 3, और लीजिए मेरा आंसर आ गया। तो कितना सिंपल है यार, आपको कुछ भी नहीं था यार, सिंपल आइडेंटिटीज याद रखो, ये वाली यार कन्वर्जन याद रखो, मैं कहता हूँ बिल्कुल दम नहीं है फिर क्वेश्चन में, अगर आपको ये याद नहीं है फिर बहुत ज़्यादा दम है, फिर आपका दम निकाल देगा वो, ठीक है। तो ये बातें याद रखनी है एंड आई होप आपको ये वाला जो न्यूमेरिकल है वो समझ में आ गया होगा। चलिए अब आपको लेके चलता हूँ आज के आखिरी प्रॉब्लम की तरफ। देखिए अब हम बात करेंगे अपने पार्ट, अ, फिफ्थ के पहले पार्ट की, है ना, फिफ्थ के पहले पार्ट की। तो फिफ्थ का पहला पार्ट बहुत सिंपल है, देखो फिर से कैसे करेंगे। अब देखो सबसे पहले देखो यहाँ पे लिखा है साइन 65 ये 25, क्या इन दोनों का सम 90 है? बिल्कुल है। तो देखिए कैसे लिखेंगे फिर इसको, sine of 65 degree divided by cos 25, तो कोज का कोज लिखूंगा बट 25 को लिख दूंगा 90 डिग्री माइनस 65 डिग्री, क्योंकि वो इनको माइनस करके 25 में मिलेगा। प्लस, अ, 58 और 32 इन दोनों का सम 90 है, बिल्कुल है, तो इन दोनों में रिलेशन बनेगा, तो मतलब cos of 32 degree divided by, uh, sine of 90 degree minus 32 degree, लो जी माइनस, अब आ जाए साइन ऑफ 28 डिग्री, बहुत बढ़िया। अब बात सिर्फ ये है कि साइन जो ये सेक है, पहली बात तो ये है 62 डिग्री और ये 28, तो मतलब इन दोनों का सम 90 है। अब हम इन दोनों में से किसी को चाहो आप चेंज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप चाहें तो साइन को चेंज कर लीजिए, लेकिन साइन को चेंज करेंगे तो कोस बनता है, और अगर सेक को अगर आप चेंज करते हो तो वो कोसेक मतलब कोसीकेंट जो है वो आपको देता है। तो कोसीकेंट कर लेते हैं, चलो एक काम करते हैं, सीकेंट है ना, तो मैं लिख देता हूँ इसको सीकेंट 90 डिग्री माइनस 28 डिग्री, ऐसे बना देते हैं, थोड़ा सा ईज हो जाएगा बेटा आपका, है ना। आगे देखिए फिर नेक्स्ट स्टेप में क्या आएगा, नेक्स्ट स्टेप है प्लस, प्लस ये आ गया बेटा यहाँ पे आपका कोसीकेंट स्क्वायर 30 डिग्री, है ना, वैसे तो ये कोसीकेंट था, अगर मैं चाहता तो साइन को कोस बना देता यार, तो और बढ़िया नहीं हो जाना था, लेकिन चलो अब जो है तो है, अब क्या कर सकते हैं ना, लेट अस डू इट। हाँ जी, तो मैं क्या बात कर रहा था आपका, ये आ गया। उसके बाद नेक्स्ट पे आ गया हमारे पास कोसीकेंट स्क्वायर थर्टी डिग्री आपके पास आ गया। अब पता क्या बात है, ये जो कोसीकेंट थर्टी डिग्री है ना, कोसीकेंट थर्टी, मैं तो करके दिखाता हूँ, ऐसा समझ में नहीं आएगा यार। ये देखिए, ये तो आ गया यार साइन सिक्सटी फाइव डिग्री पहली बात तो डिवाइडेड बाय, और इसको साइन नाइन्टी माइनस थीटा को, कोस नाइन्टी माइनस थीटा को साइन थीटा लिख सकता हूँ, तो ये बन गया साइन सिक्सटी फाइव डिग्री। चलो जी डन। ये है कोस थर्टी टू डिग्री, डन जी। और यहाँ पर नीचे आ जाएगा sine ninety minus theta again cos theta, तो कोस थर्टी टू डिग्री ही आएगा मेरे पास, माइनस साइन ऑफ ट्वेंटी एट डिग्री, ये है कोसीकेंट ट्वेंटी एट डिग्री, डन हो गया। प्लस अब ये जो है ना, ये है वन बाय साइन थर्टी डिग्री का होल स्क्वायर, और साइन थर्टी होता है वन बाय टू, मतलब वन बाय वन बाय टू का होल स्क्वायर, तो ये टू ऊपर जाएगा, तो मतलब ये टू का स्क्वायर है, तो इसलिए यहाँ पे लिखूंगा टू स्क्वायर। ये, ये डायरेक्ट वैल्यू है, क्योंकि हमें पता है कुछ वैल्यूज थर्टी डिग्री, फोर्टी फाइव डिग्री, नाइन्टी डिग्री है ना, सिक्सटी डिग्री, जीरो डिग्री, ये सब वैल्यू पता होनी चाहिए ताकि डायरेक्ट हम उसको यूज कर सके यहाँ पे। चलिए अब, अब, अब तो कुछ नहीं यार, देखो कट किया वन आ गया, प्लस कट किया वन आ गया, चलिए माइनस, ये है साइन ट्वेंटी एट डिग्री और कोसीकेंट क्या होता है one upon sine of twenty eight degree आ जाएगा, वन बाय साइन थीटा ही कोसीकेंट थीटा होता है ना, प्लस टू का स्क्वायर यहाँ आ गया फोर आपका, ये भी कट के आपका वन आ जाएगा। देखिए one plus one minus one plus four, ये इससे कट गया तो फोर प्लस वन फाइव, तो लीजिए फाइनल आंसर आपका फाइव है। तो इस तरीके से आपने ये वाला पार्ट अपना कंप्लीट करना था। आई होप आपको ये अच्छी तरह समझ में आ गया होगा किस तरीके से आपने ये करना था। वेरी गुड। चलिए अब आपको लेके चलता हूँ इसके सेकंड पार्ट की तरफ। देखिए अब हम बात करेंगे इसके सेकंड पार्ट की, बहुत सिंपल है। अब यहाँ पे दिया है सीकेंट ट्वेंटी नाइन डिग्री, चलिए ठीक है, सीकेंट ट्वेंटी नाइन डिग्री मैंने लिख दिया, और सीकेंट एंड कोसीकेंट का रिलेशन होता है नाइन्टी माइनस थीटा वाला, तो मैंने क्या किया, इसको लिख दिया कोसीकेंट नाइन्टी डिग्री माइनस ट्वेंटी नाइन डिग्री। देखिए नाइन्टी माइनस ट्वेंटी नाइन करिए सिक्सटी वन बनता है आपका, प्लस टू इंटू, ये देखिए अब ना बात समझने वाली होती है, बात को समझने की कोशिश भी करें। अब जैसे इस केस में ये जो एट वाला है, इसका जो कॉम्बिनेशन है वो आपका इसके साथ बन रहा है, क्यों? क्योंकि एट प्लस एटी टू बगम नाइन्टी। सिमिलरली इस सतारह वाले का सेवेंटी थ्री के साथ कॉम्बिनेशन बन रहा है, बट ये अकेला रह रहा है कोट फोर्टी फाइव, और हम जानते हैं टेन फोर्टी फाइव का रेसिप्रोकल जो कि कोट फोर्टी फाइव होता है उसकी वैल्यू वन होती है, तो इसका इस्तेमाल तो वन डालने में आ जाएगा। बाकी ये वाला और ये वाला कॉम्बिनेशन भी नाइन्टी है, तो बस कुछ नहीं है यार, बहुत ज़्यादा सिंपल। देखिए कैसे करेंगे।
सबसे पहले टू इंटू, चलिए इन दोनों को मैं चेंज कर देता हूँ, ठीक है, एट और सेवनटीन वाले को चेंज कर देता हूँ क्योंकि ऑटोमेटिकली इन दोनों का जो है वो आएगा, सम के तौर पे आ जाएगा। देखिए कैसे करेंगे, I tell you, tell you, don't worry. सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिख दिया इसको कोट है ना ये एट डिग्री, हाँ तो इसको लिख दिया मैंने cot that is ninety degree minus seventy eight degree है ना, तो एट्टी टू आएगा, एट्टी टू डिग्री। तो मैंने क्या किया, मैंने एक्चुअलिटी में इसका और इसका कॉम्बिनेशन ले लिया, ठीक है, ओके, तभी मैंने एट और एट्टी टू का कॉम्बिनेशन करा दिया, ठीक है। और ये कोट है, it is not cosecant, it is cot, cotangent, C O T, cot. Okay जी, आगे चलते हैं। फिर आया था कोट सेवनटीन, तो मैं इसको लिख सकता हूँ cot of ninety degree minus seventy three degree, ये लो जी इसका कॉम्बिनेशन इसका बन गया। साथ में है कोट फोर्टी फाइव डिग्री अकेला, माइनस थ्री टाइम्स ऑफ, अब इन दोनों का कॉम्बिनेशन है तो साइन स्क्वायर थीटा को लिख सकता हूँ sine of ninety degree minus fifty two degree, इसका स्क्वायर यहीं ले लेता हूँ मैं, minus sine square fifty two degree, done हो गया। चलिए ये तो हो गया यार secant twenty nine degree divide by, ये भी आ जाएगा आपके पास secant twenty nine degree plus two into, अब ध्यान से देखिए कोट जो है वो टेन बन जाता है आपका, तो बनेगा टेन एट्टी टू डिग्री, और ये आएगा, ये अगेन कोट था, क्या कर रहा है, तो ये आ जाएगा टेन आपका, अरे यार एक चीज़ गलती हो गई, गलती नहीं होगी मतलब लिखा नहीं मैंने, जैसे इसको लिख दिया ये, इसको लिख दिया ये, कोट लिख दिया, बाकी बाकी दो तो लिखे नहीं मैंने, तो साथ में बेटा कोट सेवनटीन डिग्री नहीं, कोट सेवनटीन नहीं, कोट सेवेंटी थ्री और साथ में कोट एट्टी टू डिग्री भी आना था, तो ये सब मल्टीप्लाई हो रहे हैं आपस में, ये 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 पांच, ठीक है ना। मैं तुम्हें समझाता हूँ मैंने किया क्या, रुको टेंशन ना लो। सबसे पहले ये जो कोट एट डिग्री है इसको मैंने ये बनाया, ये कोट सेवनटीन डिग्री को मैंने ये बनाया, और जब बनाया तो इसका कॉम्बिनेशन बनाया इन दोनों के साथ, बात खत्म हो गई। फिर कोट फोर्टी फाइव लिख दिया, ये रहा। अब इन दोनों को भी तो लिखना था ना, इसलिए ये और ये लिखा हुआ मैंने यहाँ पे, बस ये किया और मैंने कोई कुछ अलग नहीं किया आपका। चलिए तो ये हो गया टेन, इसका आ जाएगा टेन सेवेंटी थ्री डिग्री। चलिए जी कोट फोर्टी फाइव डिग्री, चलो ठीक है, then cot seventy three degree, cot eighty two degree, चलो minus three, sine ninety minus theta cos theta होता है, तो ये आ जाएगा कोस स्क्वायर फिफ्टी टू डिग्री, ठीक है, और बीच में प्लस का साइन है तो मैंने माइनस पर क्यों लिख दिया, बट प्लस का साइन है, प्लस साइन स्क्वायर 52 degree. Actually ये लंबा लेंथ वाइज बहुत है ना, इसलिए थोड़ी बहुत गड़बड़ हो रही है, कोई बात नहीं। इसको कट करेंगे तो वन आ जाएगा, प्लस टू इंटू, अब देखिए ध्यान से, ये है टेन एटी टू, जिसको one by cot eighty two degree भी लिख सकता हूँ, into one by cot seventy three degree आएगा, इंटू कोट फोर्टी फाइव डिग्री है, इंटू कोट सेवेंटी थ्री डिग्री है, इंटू कोट एट्टी टू डिग्री है, minus three into sine square theta plus cos theta one होता तो ये माइनस थ्री ही रह गया, वन प्लस टू। अब देखिए ध्यान से, ये एट्टी टू वाला इससे कट गया, ये सेवेंटी थ्री इससे कट गया, वन आ गया, कोट वन, कोट फोर्टी फाइव की वैल्यू होती ही वन है, इसलिए इस पूरे ब्रैकेट की वैल्यू वन ही है, तो ये वन आ गया, माइनस थ्री आ गया, तो बस यार थ्री माइनस थ्री जीरो, तो फाइनल आंसर जो है इसका ज़ीरो है। और बस इस तरीके से आपने ये वाला जो न्यूमेरिकल है वो सॉल्व करना था। आई होप आपको आज के लेक्चर में समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आपने ये वाले जो प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करना था। ठीक है, तो आज के लेक्चर के अंदर अब मैंने ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज के कुछ क्वेश्चंस को उठाया, मतलब कुछ क्या, मतलब पहले पांच क्वेश्चंस को उठाया और उनको डिस्कस कर लिया है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि इन प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करना है। अब बहुत बहुत जल्दी आपकी वीडियोस अपलोड होंगी, जिस वीडियोस के अंदर इसके बाकी क्वेश्चन है वो डिस्कस हो जाएंगे। जैसे ही सब खत्म होता है उसके बाद सलीना पब्लिकेशन के जो आपके क्वेश्चंस होंगे उनको भी मैं डिस्कस कर लूंगा, कोई बड़ी बात नहीं है, वो भी किया जा सकता है। ठीक है, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ यार लाइक किया करो, शेयर किया करो अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि हमारा चैनल और बढ़िया से ग्रो हो सके। और आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू सो मच।